नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Great MS Voice में। सबसे पहले आप सभी को भाई दूज की बहुत बहुत शुभकामनाएं। भाई बहन का प्यार हमेशा बना रहे और भगवान लंबी आयु दे। इस बार भाई दूज पर सभी को बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है कि bhai duj kab hai, इसका शुभ मुहूर्त क्या है, तिलक लगाने का अति शुभ समय क्या है, पूजन विधि और किस मंत्र से करें पूजा, भाई दूज क्यों मनाया जाता है, भाई दूज मनाने से भाई की उम्र तो लंबी होती ही है और साथ ही यमराज ने और वरदान भी दिया है, उसे भी आपको बताएंगे और इसका क्या महत्व होता है और भाई को नारियल क्यों दिया जाता है, और अंत में कथा सुनेंगे। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए संपूर्ण जानकारी लाए हैं, वीडियो को अंत तक सुनिएगा। कार्तिक मास की शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि पर हर साल भाई बहन का त्योहार भाई दूज मनाया जाता है। भाई दूज पर महिलाएं अपने भाई को तिलक कर उनकी लंबी उम्र की कामना करती हैं। इस दिन भाई अपनी बहन के घर तिलक करवाने जाते हैं। भाई अपनी बहन की रक्षा का वादा करते हुए उन्हें तोहफा देते हैं। भाई दूज पर बहनें अपने भाई की लंबी आयु के लिए पूजा करती हैं। यह पर्व भाई बहन के रिश्ते को मजबूत बनाता है। माना जाता है कि यमराज ने अपनी बहन यमुना को वरदान दिया कि यम द्वितीया के दिन जो भाई अपनी बहन के हाथ से मस्तक पर तिलक लगवाता है वह यम की कैद कभी नहीं जाएगा। और यदि यम द्वितीया के दिन भाई अपनी बहन के घर में अगर एक निवाला भी भोजन का खा ले तो उसे कभी ना साढ़े सती लगेगा, ना कभी ढैया लगेगा। अच्छा, क्या आपको पता है भाई बहन का रिश्ता क्यों बनाया है परमात्मा ने? परमात्मा ने भाई बहन क्यों बनाए? भाई बहन इसलिए बनाए गए हैं ताकि जब भी कोई विपत्ति आए तो वे आपस में भाई बहन बांट लें। दुख को बांटने के लिए परमात्मा ने भाई और बहन बनाए हैं, संपत्ति बांटने के लिए नहीं। विपत्ति या दुख को बांटने के लिए भाई और बहन का रिश्ता बनाया है। तो आइए अब भाई दूज का शुभ मुहूर्त जान लेते हैं। कार्तिक मास की शुक्ल द्वितीय तिथि 14 नवंबर 2023 को दोपहर दो बजकर छत्तीस मिनट से शुरू हो रही है और इसका समापन 15 नवंबर 2023 को दोपहर एक बजकर सैंतालीस मिनट पर होगा। उदया तिथि के हिसाब से भाई बहन का त्योहार भाई दूज 15 नवंबर बुधवार को मनाया जाएगा। भाई दूज पर वैसे तो राहु काल को छोड़कर बहनें कभी भी भाई को तिलक कर सकती हैं, लेकिन अगर अति शुभ समय की बात करें तो ये सुबह छह बजकर चौवालीस मिनट से नौ बजकर चौबीस मिनट तक है। इस दिन राहु काल दोपहर बारह बजकर तीन मिनट से एक बजकर चौबीस मिनट तक रहेगा। इस बात का ध्यान रखें कि राहु काल में तिलक ना करें। अब जानते हैं पूजा विधि।
सुबह उठकर स्नान कर तैयार हो जाएं। सबसे पहले भाई बहन दोनों मिलकर यम, चित्रगुप्त और यम के दूतों की पूजा करें तथा सबको अर्घ दें। भाई दूज की पूजा के दौरान भाई का चेहरा हमेशा पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए, बहन का चेहरा पश्चिम दिशा की ओर होना चाहिए। दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके पूजा नहीं करना चाहिए। इसके बाद बहन अपने भाई को घी और चावल का टीका लगाती हैं। फिर भाई की हथेली पर सिंदूर, पान सुपारी और सूखा नारियल यानी गोला भी रखती हैं। फिर भाई के हाथ पर कलावा बांधा जाता है और उनका मुंह मीठा किया जाता है। भाई दूज की पूजा के दौरान भाई को तिलक लगाकर नारियल का गोला उपहार स्वरूप दें और आरती उतारें। इसके बाद इस मंत्र का पाठ करें। गंगा पूजे यमुना को, यमी पूजे यमराज को, सुभद्रा पूजे कृष्ण को, गंगा यमुना नीर बहे, मेरे भाई की आयु बढ़े। इसके बाद बहन अपने भाई की लंबी उम्र की कामना करती हैं। भाई अपनी बहन को उपहार देते हैं। अब आपको यह बताते हैं कि भाई को नारियल क्यों दिया जाता है। इस दिन को लेकर ऐसी मान्यता है कि जब यम अपनी बहन के घर गए हुए थे तो लौटते वक्त यमुना जी ने उसे नारियल देकर विदा किया था। इसके बाद से इस दिन बहनें अपने भाई को नारियल देकर विदा करती हैं। तभी से यह प्रथा चली आ रही है। आइए अब सुनते हैं भाई दूज की संपूर्ण कथा। भगवान सूर्य नारायण की पत्नी का नाम छाया था। उनके कोख से यमराज तथा यमुना का जन्म हुआ था। यमुना यमराज से बड़ा स्नेह करती थी। वह उससे बराबर निवेदन करती कि इष्ट मित्रों सहित उसके घर आकर भोजन करो। अपने कार्य में व्यस्त यमराज बात को टालता रहा। कार्तिक शुक्ला का दिन आया। यमुना ने उस दिन फिर यमराज को भोजन के लिए निमंत्रण देकर उसे अपने घर आने के लिए वचनबद्ध कर लिया। यमराज ने सोचा कि मैं तो प्राणों को हरने वाला हूँ, मुझे कोई भी अपने घर नहीं बुलाना चाहता। बहन जिस सद्भावना से मुझे बुला रही है उसका पालन करना मेरा धर्म है। बहन के घर आते समय यमराज ने नरक निवास करने वाले जीवों को मुक्त कर दिया। यमराज को अपने घर आया देखकर यमुना की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उसने स्नान कर, पूजन करके व्यंजन परोस कर भोजन कराया। यमुना द्वारा किए गए आतिथ्य से यमराज ने प्रसन्न होकर बहन को वर मांगने का आदेश दिया। यमुना ने कहा कि भद्र, आप प्रतिवर्ष इसी दिन मेरे घर आया करो। मेरी तरह जो बहन इस दिन अपने भाई को आदर सत्कार करके टीका करे, उसे तुम्हारा भय ना रहे। यमराज ने तथास्तु कहकर यमुना को अमूल्य वस्त्राभूषण देकर यमलोक की राह की।
इसी दिन से पर्व की परंपरा बनी। ऐसी मान्यता है कि जो आतिथ्य स्वीकार करते हैं उन्हें यम का भय नहीं रहता। इसीलिए bhaiya दूज को यमराज तथा यमुना का पूजन किया जाता है। कथा सुनने वाले और सुनाने वाले सभी भाई बहनों की भगवान रक्षा करे। उम्मीद करती हूँ आपको यह सभी जानकारी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हाँ, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी हम कोई नई पोस्ट डालें तो आपको उसका नोटिफिकेशन उसी समय मिल जाए। धन्यवाद। आपका मंगल हो।